दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके अपने इस YouTube चैनल एस्ट्रो गाइड में आप सभी का स्वागत, वेलकम। दोस्तों ज्योतिष के सफ़र में आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमारे द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं, आप सभी अपना प्यार, अपना स्नेह उन वीडियोस को देते हैं और आप कमेंट भी करते हैं, मैसेज भी करते हैं, तो उसका तहे दिल से शुक्रिया। जितना भी दोस्तों समय होता है हम हर एक कमेंट का जो आंसर है वो देते भी हैं। कभी-कभी दोस्तों रह भी जाता है, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो उससे कहीं ना कहीं हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि हम वीडियोस जो हैं वो अपलोड करते रहें, नए नए टॉपिक्स आपके लिए ले आएँ और कुछ ज्ञानवर्धक जो बातें होती हैं वो आपसे शेयर करते रहें। तो इसी सफ़र को हम कंटिन्यू करते रहेंगे। दोस्तों मेरी गुजारिश आपसे यही है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस चैनल के माध्यम से हम आप लोगों के साथ जुड़े रहें और आने वाले दिनों में हम लाइव सेशन जो है वो भी कर पाएँ। दोस्तों पंजाब की राजनीति में हमने एक जो है वो प्रेडिक्शन भी की थी भगवंत मान जी की कुंडली के ऊपर, हमारे इसी चैनल के ऊपर वो वीडियो पड़ी है दोस्तों। 12/1/2022 को हमने कुंडली जो थी वो शेयर की थी, तो वो कहीं ना कहीं सटीक जो है वो बनी है दोस्तों। तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखें, मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में नीचे रख दूंगा दोस्तों। दोस्तों आज कुछ बातें हम करेंगे लाल किताब के अनुसार दान के नियम। जो दान हम करते हैं, वैसे तो दोस्तों दान जो है वो सर्वोत्तम माना गया है कि किसी भी इंसान की मदद करना आज के टाइम में बड़ा उत्तम उपाय होता है। लेकिन कभी-कभी दोस्तों खामखा की परेशानियां जो हैं वो बढ़ जाती हैं, तो उन कारणों को हम समझेंगे कि दान के क्या-क्या नियम हो सकते हैं। आप अपनी कुंडली के हिसाब से अगर देखें तो आपको दान के क्या नियम जो है वो फॉलो करने चाहिए। दोस्तों कुंडली में दान जो है, donation जो होती है, हर एक इंसान अपनी क्षमता के अनुसार करता है। लेकिन अगर आपकी जन्म कुंडली में या आपके जो वार्षिक वर्षफल होता है उसमें कोई ग्रह आपका ऐसा आया हुआ है जो आपको नुकसानदेह कर सकता है, तो उस चीज़ को भी आप ज़रूर समझें।
दान जो होता है दोस्तों वो हमेशा सूर्य उदय और सूर्यास्त से पहले आपको करना चाहिए। सूरज की किरणों के दौरान ही अगर आप दान करेंगे तो वो आपको ज़्यादा जो है वो असर करता है। सूर्य के प्रकाश में किया हुआ दान हमेशा लगता है दोस्तों। कुछ उपाय होते हैं दोस्तों जो संध्या के टाइम पे हम कर लेते हैं, जैसे शनि और राहु के उपाय होते हैं वो संध्या को भी हम काम में लेते हैं। लेकिन मोस्टली केसेस में दान, चाहे वो जल प्रवाह हो, चाहे वो आपने किसी को donation करनी हो या मंदिर में आपने कोई धार्मिक स्थान में कोई चीज़ रखनी हो, तो वो सब चीज़ें आप सूर्य के प्रकाश के अकॉर्डिंग ही करें तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। हम बात करेंगे कुंडली के अकॉर्डिंग हमें कैसे पता चले कि हमें दान जो है वो किस चीज़ का करना चाहिए और दान हमें कब करना चाहिए। दोस्तों ज्योतिष के अनुसार अगर आपकी कुंडली में सूर्य सप्तम भाव में है, सूर्य अष्टम भाव में है, अब सूर्य सप्तम भाव में नीच के हैं, अष्टम में ग्रहण में है, अष्टम भाव शनि का है, सप्तम भाव शुक्र का है दोस्तों, सप्तम में सूर्य नीच के भी होते हैं। तो सूर्य जब किसी जन्म कुंडली में सप्तम और अष्टम में होते हैं तो ऐसे जातक को दिन छिपने के बाद, मीन्स सूर्य जब अस्त होते हैं उसके बाद दान जो है वो नहीं करना चाहिए। वो दान उसके लिए कहीं ना कहीं नुकसान करता है दोस्तों। सूर्य टेंथ हाउस में हो, सूर्य इलेवेंथ हाउस में हो आपके, तो गोचर वर्ष हो मंथली कुंडली में या फिर आपके वर्ष फल में आए हों, तो उस साल या उस महीने आपको कोई भी शनि की आइटम, कोई भी मशीनरी, लोहे की कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु वो नहीं परचेज करनी चाहिए। चाहे वो आपकी बाइक हो, चाहे वो आपकी कार हो, कोई भी ऐसी मशीनरी जो है वो आपको नहीं परचेज करनी चाहिए। कुंडली में शुक्र नाइन्थ हाउस में बैठे हों, जो कि कहीं ना कहीं मंगल बद का असर होता है, बृहस्पति का ऋण भी होता है, शुक्र खुद भी पीड़ित है, बृहस्पति भी पीड़ित है, तो शुक्र नाइन्थ हाउस में कहीं ना कहीं बच्चा या औलाद होने में समस्याएं जो है वो रहती हैं, कंसीव करने में प्रॉब्लम्स आती हैं, आई मतलब कि कंसीविंग प्रॉब्लम्स जो हैं वो लेडीज़ को ज़्यादा यहाँ पे फेस करनी पड़ती हैं अगर शुक्र किसी जातक की कुंडली में नाइन्थ हाउस में होता है। तो इस दौरान दोस्तों आपको बाहरी बच्चों में कोई ना कोई ऐसे हम वजीफ़ा जो है वो लगा देते हैं बच्चों का, एजुकेशन के ऊपर हम फ्री सर्विस जो है वो देनी शुरू कर देते हैं। तो इस चीज़ को भी आपने अपने दिमाग में रखना है कि शुक्र आपके वर्षफल में हो या गोचर में हो या फिर आपकी जन्म कुंडली में हो, तो इस चीज़ को आप उस परहेज में, परहेज के रूप में रखें कि वजीफ़ा या फ्री एजुकेशन जो आपको नहीं करनी है दोस्तों।
अडॉप्शन के केसेस जो हैं, अडॉप्ट जो केसेस होते हैं चाइल्ड्स के, वो भी शुक्र नाइन्थ हाउस में जो है वो देखे गए हैं दोस्तों। तो वो भी कहीं ना कहीं मंगल बद का असर ही होता है, तो उस चीज़ को भी आप अपने परहेज के रूप में रखें। दोस्तों कुंडली में जब चंद्रमा खाना नंबर 12 में होते हैं तब यहाँ पे ये भी कहीं ना कहीं नुकसानदेह होता है, क्योंकि ये भाव बृहस्पति का भी है, ये भाव राहु का भी है। चंद्रमा खुद इमोशंस है, आपका मन है, और कहीं ना कहीं एजुकेशन जो है वो भी चंद्रमा से हम देखते हैं। तो कहीं ना कहीं बारहवें भाव में बैठे हुए चंद्रमा के लिए अगर आप फ्री में स्कूल्स ओपन कर देंगे या फिर एजुकेशन या पाठशालाएं खोल देंगे, बुक्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करनी शुरू कर देंगे, और कहीं ना कहीं अंदरूनी रूप से मन को समझते हुए अगर आप, आपने एजुकेशन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो देनी शुरू कर दी, तो वो भी कहीं ना कहीं चंद्र बारह वाले के लिए नुकसानदेह है दोस्तों। ऐसी कई कुंडलियों में दोस्तों शोध भी हुआ है कि चंद्रमा जब कुंडली में बारहवें भाव में वर्षफल में आए थे तो जातक जो है वो कहीं ना कहीं स्कूल ओपनिंग में जो है वो ऑफर करते हैं या फ्री एजुकेशन जो है वो ऑफर कर देते हैं, तो वो कहीं ना कहीं नुकसानदेह होता है दोस्तों, बदनामी जो है वो शुरू हो जाती है दोस्तों। दोस्तों कुंडली में बृहस्पति खाना नंबर 10 में हो, चंद्र खाना नंबर 4 में हो, तो कहीं ना कहीं अगर जातक धर्म के प्रचार में लग जाए या फिर donation के रूप में पैसा इकट्ठा करना शुरू कर दे, तो ये भी कहीं ना कहीं उस इंसान जातक के लिए बदनामी का काम करता है। अफवाहें जो हैं वो फैलनी शुरू हो जाती हैं, तो ये किया हुआ प्रचार भी कहीं ना कहीं वर्षफल या गोचर वर्ष आपको नुकसानदेह कर सकता है। बृहस्पति 10, खाना नंबर 4 में चंद्रमा। दोस्तों खाना नंबर 8 में जब शनि देव होते हैं तो ये मृत्यु का भाव है, शमशान का भाव है, और कहीं ना कहीं अष्टम भाव खुद शनि के अंडर चलता है, तो मंगल की राशि है। तो यहाँ पे दूसरों लोगों के लिए बनाई हुई धर्मशालाएं, सरायें जो होती हैं, ज़्यादा अगर ओपन करता है या बनाता है तो वो भी शनि अष्टम के लिए मृत्यु तुल्य कष्ट तक जो है वो देता है। अगर कुंडली में शनि अष्टम में बैठे हैं और आपने धर्मशालाएं जो है वो ओपन करनी शुरू कर दी, तो इस चीज़ को अपने दिमाग में हमेशा रखें कि ये परहेज के रूप में आप रख सकते हैं दोस्तों। अपने नाम से ना करें, लेकिन अष्टम शनि के लिए ये बोला गया है कि धर्मशालाएं या सरायें जो हैं हम सुविधा पूर्वक जो है लोगों के लिए बनाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं शनि को एक्टिव करेगा, तो वो नुकसानदेह है दोस्तों। वैसे भी दोस्तों अष्टम शनि के लिए तो मकान कभी बनाना भी नहीं चाहिए और अपने नाम से तो बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए दोस्तों। ये प्रैक्टिकल चीज़ें देखी भी गई हैं दोस्तों।
तो दोस्तों ये सप्तम भाव में जब बृहस्पति होते हैं तो कपड़ों का दान, अपने उतारे हुए कपड़े किसी को दान ना करें। मीन्स कि बृहस्पति अब शुक्र के घर में बैठ के शुक्र को ख़राब करेंगे। शुक्र जो आपकी लग्जरी है, आपका भोग विलास है, पैसा है, शोहरत है, नाम है और आपकी इंजॉयमेंट है दोस्तों। तो आप अगर बृहस्पति को पावर देके शुक्र को ख़राब करेंगे, शुक्र जो कि आपके कपड़े भी हैं, आपका ब्रांड है, नाम है, आपकी इज्जत है, आपका एक शौक है दोस्तों, जोश है, तो अपने उतारे हुए कपड़े अगर आप दूसरों को donate कर देंगे, बृहस्पति आपके सप्तम भाव में बैठे हुए हैं, तो ये भी नुकसानदेह है दोस्तों। तो शुक्र को यहाँ, ये शुक्र के घर में बैठे हुए हैं, तो शुक्र को आपने अच्छा करना है, दान नहीं करना है दोस्तों। ज्योतिष के इस नियम में दोस्तों सिंपल सी बात होती है कि जो भी ग्रह आपकी कुंडली में अच्छा है, जो ग्रह आपकी कुंडली में उच्च का है तो उसका दान ना करें, और जो ग्रह कुंडली में नीच का होता है उसका दान नहीं लेना चाहिए दोस्तों। अब उच्च के ग्रहों में दोस्तों बृहस्पति खाना नंबर चार में हो तो ये उच्च के हैं, तो यहाँ पे आप पीपल अगर कटवा देते हैं, अपने आसपास जो पीपल हैं या उनकी सेवा नहीं करते हैं, जब पीपल को कटवा देते हैं तो बृहस्पति खाना नंबर चार में आप उच्च के बैठे हुए भी आपको नीच के फल देना शुरू कर देंगे। सूर्य लगन में उच्च के होते हैं, अगर आपके पिता से मतभेद है, आपने नॉन वेज ड्रिंक अंडा मांस मच्छी शुरू कर दी है, तो उच्च के बैठे हुए सूर्य भी आपको जॉब में, सर्वाइवल में, सेहत में जो है वो कष्ट देना शुरू कर देंगे। तो इस तरह आप ज्योतिष के इन माध्यम से आप सीख भी सकते हैं कि जो ग्रह आपके उच्च के हैं वो अपना फल कब देते हैं, जब आप उनकी कारक वस्तुओं को अडॉप्ट करते हैं, उनको नुकसान नहीं करते दोस्तों। अब बुध छठे भाव में उच्च के हैं और आपकी आपकी बहनों के साथ नहीं बन रही, तो ये भी कहीं ना कहीं छठे बुध के लिए नुकसानदेह है। तो उच्च के ग्रहों को हमेशा उनके कारक चीज़ों को आदर करें, रिस्पेक्ट करें, तो ये ग्रह चाल जो है वो आपको कहीं ना कहीं पॉजिटिव इम्पैक्ट देना शुरू कर देगी दोस्तों। शुक्र बारह में उच्च के होते हैं, अगर आपकी आपकी स्त्री के साथ बनती है, अच्छी ट्यूनिंग है दोस्तों, अच्छी सलाहकार है आपकी जातक की स्त्री, और कहीं ना कहीं आप स्त्रियों की इज्जत करते हैं दोस्तों, तो शुक्र बारह हमेशा आपको अच्छे फल देगा। और वही कहीं आपने डिसरिस्पेक्ट शुरू कर दी, आप अपने गंदे मैले कुचैले कपड़े जो है वो डालने शुरू कर दिए, बेड के ऊपर बैठ के खाना खाना शुरू कर दिया, तो शुक्र बारह आपको नेगेटिव फल देगा। तो इन चीज़ों को ज़रूर समझें। बाकी दोस्तों कुंडली विवेचना, कुंडली विश्लेषण के बाद जो है वो उपाय उनके अलग से बनते हैं। मैंने आपको एक सिंपल सा नियम जो है वो बताया है कि इन इन चीज़ों को अगर आप नोट करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं जो है वो रिजल्ट अच्छे मिल सकते हैं दोस्तों। बाकी आने वाले दिनों में हम वीडियोस जो हैं वो शेयर भी करेंगे, उनकी प्रेडिक्शंस जो है वो उनकी हम जो जो उनकी विवेचना बनती है हम वो भी करेंगे। तो इसलिए आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करते रहिए। आपका प्यार, आपका स्नेह जो है इस चैनल को ज़रूर देते रहिए। तो हम आपके लिए जो वीडियोस हैं वो बनाते रहेंगे दोस्तों, मोटिवेट हमें करते रहें। और ज्योतिष में जो उपाय हैं ग्रहों के भाव अनुसार, वो उपाय हमें कब और किन कारणों से जो है वो करने चाहिए, क्योंकि एक ही भाव में दोस्तों पाँच पाँच छः छः उपाय होते हैं। अब कहीं ना कहीं राहु अष्टम में हो तो वहाँ पे छः उपाय हैं दोस्तों। आपकी कुंडली में आपको कौन सा उपाय सूट करेगा, वो उपाय आपको कुंडली की विवेचना और कुंडली की विश्लेषण करने के बाद जो है वो हम बता सकते हैं दोस्तों। तो उनके टॉपिक्स के ऊपर भी हम चर्चा जो है वो करते रहेंगे। मेरी गुजारिश आपसे यही है कि अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि ये ज्ञानवर्धक वीडियोस जो हैं आपसे हम शेयर करते रहें और आप लोगों की सुविधा के लिए हम लाइव सेशन जो है वो शुरू कर पाएँ दोस्तों। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।